हेलो गाईज कैसे हैं आप सब आसा है कि आप सब बहुत अच्छे हल्दी सौस्त और फिट होंगे तो चलिए गाईज आज हम जानते हैं पांच बहतरीन फूट सोर्स के बारे में जो की प्रूटीन से भरे पड़े होते हैं और हम देखेंगी कि कौन सा फूट सोर्स कम दामों में आसानी से मार्केट में हमें उपलदी मिल जाता है तो गाईज अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजिए क्योंकि एक दोस्त सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाता यार ये फ्री आप कोस्ट है मतलब भी पैसे नहीं लगते इसमें तो चलिए हम सुरू करते हैं वीडियो को तो गाईज सबसे पहला जो प्रूटीन के सुरूत में आता है वो है एग मैंने एक क्यों नमबर वन प्रूटीन सोर्स में रखा है क्योंकि एक अंडे में करीब 6-7 ग्राम प्रूटीन मिलता है और गाईज इसमें पाये जाने वाली प्रूटीन की क्वालिटी जो होती है एकदम जबर जस्त होती है गाईज अंडे में पाए जाने वाले पूटीन में सभी के सभी आवस्यक एमीनो एसिद पाए जाते हैं और गाईज अंडा हमें कम दामे मार्केट में आसानी से मिल भी जाता है तो guys protein की requirement अगर पूरी करनी है तो आप के लिए अंडा एक बहुत ही अच्छा विकल्फ हो सकता है तो guys आप जो दूसरा protein की स्रोत में आता है उसका नाम है milk guys milk कहने की दूध protein का एक बहुत अच्छा स्रोत है guys 244 gram दूध में आप 8 gram protein पा सकते है guys वैसे तो दूध एक complete food है जिसमें लगभाग सभी के सभी पूसकता तो milk अच्छी मात्रा में हमें उप्लग मिल जाते है तो guys चलिए हम जानते हैं तीसरे protein source के बारे में तो guys हमारा तीसरा protein का source है चना जिसको हम इंगलिस में chickpeas भी कहते है guys 100 gram काले चने में आपको 20-20 gram के आसपस protein मिल जाता है और guys चना आपको market में असानी से मिल भी जाता है तो guys आप 1 kg यानी की 1000 gram चने से करीब 200 gram protein पा सकते हैं guys चना एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही कम दाम में उपलब धोने वाला एक protein का सुरोथ है तो guys आपको चना खाना चाहिए तो चलिए guys हम अगले protein source की बात करते हैं तो guys हमारा अगला protein का source है chicken meat guys अगर आप 100 gram meat का 7 करते हैं तो आपको 6 gram meat से करीब 31 gram protein मिल जाता है जो की एक बहुत ही अच्छी मात्रा होती है तो guys अगर आप protein की कमी को पूरा करना चाहते हैं तो आपको chicken खाना चाहिए तो guys हमारा अगला protein का source है fish यानि की मचली guys अगर 100 gram salmon fish या कोई भी fish ले लो उसमें लगवग 20-22 gram protein मिल जाता है guys अगर आप fish खाते हैं तो आपको vitamin E अच्छी मात्रा मिलती है जो कि हमारे तोचा के लिए बहुत ही अच्छी दवा है guys vitamin E को इस anti-sterility beauty vitamin B कहते हैं मतलब कि ए हमें नपूर सकता से भी बचाय रखता है हमारे sperm production में भी मदद करता है guys तो यहाँ पर मचली खाना एक बहुत ही अच्छा विकल्प हो जाता है हमारे लिए अगर आपको protein की कमी पूरा करना है तो guys यह हमारे पास protein food source है जिसको आप खाके अपना सिहात अच्छा रख सकते हैं तो guys अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप कर दीजिए क्योंकि मुझे support करोगे यार तो अच्छे ची नए motivational वीडियो आप सबको मिलते रहेंगे और plus health related जितने भी वीडियो है मैं सब पर वीडियो बनाता रहूंगा तो guys मुझे कुछ नहीं चाहिए यार आप बस अपना स्वस्थ अच्छा रखो उसी में सबका अच्छा होता है तो मैंने मुझे लगा कि मतलब इस protein source पे मुझे वीडियो बनाना चाहिए तो मैं बना दिया guys आपको like करना है subscribe करनात करिए अगर आपको अच्छा नया motivational और plus health related वीडियो चाहिए तो please मेरी channel को subscribe कर दू तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही बिदा लेते हैं बाए बाए